बिल्बली अम्नीत को और जो अपने फैसल स्टाल से हम सब की बेच काफी पॉपुलर है जुन्हों ने काफी कम टाइम में ही एक सबट कर एक रोल किये हैं और हम सब के दिलों में अपनी जगह बढ़ा लिया लेकिन कैसे एक नौर्मा डांसर से अम्नीत इतनी बने सूपर स्ट को और से जुड़े कुछ अमेजिंग चीजें जो के साथ अपने ही चांदे होंगे तो वीडियो को इन तक जरू देखना है अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चानल को सब्सक्राइब जरू कर ले तो बिना किसी देरी की चले विडियो को स्टार्ट करते हैं अम्नीत का ज एक छोटा भाई है जिसका नाम जरीद सिंग है उन्हों ने अपने स्कूल पढ़ाई दिये भी पॉब्लिक स्कूल चरंदर पाजाब से की बात के रही की करियर की तो अम्नीत ने 2010 में अपनी करियर की सुरवात की वह पहली बार टेलिवीजिन पर दिखाई दी जब उन्हों अपने एक्टिंग का डेब्यों टीवी सो मेरी मा के साथ एक बाल कलकार के रूप में टीवी पर सुरुवात की जिसमानी जिल्मिक की भूमिका निभाई थी साल 2012 में उन्होंने जहलक्तिक लाजर सीजन 5 में भाग लिया जिसमानी इतने अभीत हिता तर्शिल सफ्री के साथ भागेदाजी की थी और साथ उचर तेरह में अम्झी जी टीवी के सो एक मुठी आसमान में पाखी कपूर की भूमिका में दिखाए जी थी हमारी सिस्टर डेजी ट्विस्ट वारा लव चैन्द नंदनी और अलादीन दानतर सुना होगा जैसे कई धर्वायू सीवी में अम 14 वर्षते थी और अनीत की आने वाली मूवी एटी को विट सिरू जिसमें अनी नाजय देन सदीकी के साथ काम कर रही हैं टिक टोक स्टार अनीत को और की टिक टॉक पर कुल 18 मिलियन फॉलोवर्स थे और 400 मिलियन लाइक्स थे और इनकी फैन फॉलाइंग ने ही इनको इंद 46 मिलियन सब्सक्राइबर्स है और अगर बात कर रहे हैं नीत को और के मैरेज स्टेडिस की वह भी फिलाल सिंगल है और किसी के साथ डेटिंग नहीं कर रही है लेकिन अफ़ाओ को माने तो वह सद्धार दिगम को डेट कर रही है दोनों अपने अपने एकाउंट पर एक कोई बात नहीं की और एक दूसरे को केवर अच्छा दोस्त मानते हैं तो यही थी अब नीत को और की अंसुनी कहान ही तो अगर आपको वीडियो को लाइक जर्व कर लेना साथ यह और इंट्रेस्टिंग अपडेट्स देखने के लिए हमारे चाहां को सब्सक्राइब जोड कर लें तो मैं में तो आपको अगले वीडियो में तब तके लिए टेक केर एंड बाइबाए